हेलो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में आप लेता हूँ age calculator का यूज करके उससे अपनी एज निकालना। आपका जो age calculator होता है ऑनलाइन यूज करके उसमें आप अपनी जो डेट ऑफ बर्थ होती है उसे डाल करके आप ये पता कर सकते हैं हम कितने साल के यानी कितने वर्ष के हो चुके हैं। तो चाहे आप अपनी डेट ऑफ बर्थ डालें या फिर किसी दूसरे की डेट ऑफ बर्थ डालें, तो उसके लिए हम कैसे ऑनलाइन निकालते हैं तो मैं आगे इस वीडियो में आपके लिए स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो सबसे पहले आपके लिए क्या करना पड़ेगा, अपने मोबाइल फ़ोन या फिर अपने कंप्यूटर पर जो google chrome ब्राउज़र होता है वो आपके लिए ओपन कर लेना है। तो यहाँ से मैंने अपने मोबाइल फ़ोन पर जो google chrome ब्राउज़र है वो ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद हमें जाना है यहाँ से सर्च बार में। तो यहाँ पे सर्च बार में जाएंगे, इस पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से इसमें लिखना है हमारे लिए age calculator. तो यहाँ से age calculator लिख दिया। उसके बाद यहाँ से हमें इसे क्या सर्च कर देना है। सर्च कर देंगे तो इस कंडीशन पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से आपके लिए लिखा हुआ मिलेगा फर्स्ट में यहाँ से age calculator, तो इसी पर हमें क्या है क्लिक कर देना है। क्लिक कर देंगे तो इस कंडीशन जो age calculator है वो खुल जाएगा। जैसे कि यहाँ से लिखा हुआ है age calculator. उसके बाद यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है डेट ऑफ बर्थ इस वाले कॉलम में। तो यहाँ से आपका जो डेट ऑफ बर्थ होता है वो इसमें आपके लिए फिल कर देना है। तो यहाँ से देखेंगे यहाँ दो दो हज़ार चौबीस लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करके यहाँ से आप जो लास्ट की ईयर होती है वो डालेंगे। यहाँ से पहले तो मैं इसमें अपना जो लास्ट का ईयर है वो डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ से डेट कितनी है तो यहाँ से इस वाले कॉलम में जाकर के अपना जो डेट है वो सिलेक्ट कर लेंगे। बीस है या बाईस है तो यहाँ से छब्बीस मैंने सेलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ से आपका कौन सा मंथ है, फरवरी जनवरी होता है वो यहाँ से आपके लिए सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से मेरा पड़ता है अक्टूबर, तो मैंने यहाँ से अक्टूबर है वो सिलेक्ट कर दिया। उसके बाद यहाँ से आप देखेंगे लास्ट वाले कॉलम में यहाँ पर लिखा हुआ है यहाँ पर age at the date of, तो यहाँ से अपना जो कहाँ से कहाँ तक का निकालना है तो वो यहाँ से वो डेट डेट होती है वो इसमें आपके लिए सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ से करंट आज का ही डेट तक का निकालूंगा। तो यहाँ से जो आज की डेट है वो इसमें ऑटोमेटिक सिलेक्टेड रहेगी। तो यहाँ से नीचे के साइड देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है कैलकुलेट, तो यहाँ कैलकुलेट लिखा हुआ है, हमें इसी पे क्लिक कर देना है। कैलकुलेट पे क्लिक कर देंगे तो इस कंडीशन का जो रिजल्ट है वो निकल के आ जाएगा। यहाँ से देखेंगे तो यहाँ लिखा हुआ है age calculator, उसके बाद यहाँ लिखा हुआ है रिजल्ट। रिजल्ट में देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है उनतीस ईयर तीन मंथ और पच्चीस डे। तो यानी हम कितने वर्ष के हो गए, तो यहाँ लिखा हुआ है उनतीस साल तीन मंथ और पच्चीस डे के हो गए अब तक। उसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है और करके, तो यहाँ से और में देखेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है तीन सौ इक्यावन मंथ और पच्चीस डे। अगर आप जो डे डे होते हैं यानी और मंथ होते हैं उसे काउंट करेंगे तो यहाँ से वो भी देखने के लिए मिल जाएंगे। तो यहाँ से जो मंथ हैं तो वो कितने हुए हैं तीन सौ इक्यावन और पच्चीस डे। उसके बाद यहाँ से देखेंगे वीक डे कितने हुए हैं, तो यहाँ से आप देख सकते हैं पंद्रह सौ उनतीस और छः डे यानी वीक डे हुए हैं टोटल। उसके बाद यहाँ से देखेंगे केवल जो डे डे होते हैं वो कितने हुए हैं दिन, तो वो हुए हैं दस हज़ार सात सौ नौ। उसके बाद यहाँ से अगर आप हावर में काउंट करना चाहते हैं तो यहाँ से केवल जो घंटे होते हैं तो उसमें देख सकते हैं और करके लिखा हुआ है दो सौ सत्तावन और यहाँ से जीरो सोलह करके हावर लिखा हुआ है, इतना केवल घंटा हुआ है अब तक। उसके बाद यहाँ से अगर मिनट मिनट काउंट करेंगे तो यहाँ से मिनट भी देखने के लिए मिल जाएगा और सेकंड भी देखने के लिए मिल जाएंगे। तो यहाँ से ये फुल डिटेल में ये जानकारी आपके लिए देखने के लिए मिल जाएगी। तो गाइस आपके लिए वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करना और मेरे चैनल के लिए सब्सक्राइब करना।